इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब आप यहाँ पर अपना क्रिएट करते हैं Chatgpt का अकाउंट और ईमेल डालते हैं तो यहाँ पर लिखकर आता है द यूज़र ऑलरेडी एग्जिस्ट. तो इसका कहने का मतलब है कि आपने इस ईमेल आईडी पे ऑलरेडी अकाउंट बनाया हुआ है, ठीक है, तो आपको वापस से बनाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आपको क्या करना है, लॉगिन के ऑप्शन पे जाना है और ये ईमेल है वहाँ डालना है और पासवर्ड जो भी आपको याद होगा अंदाजे में वो डालें और कंटिन्यू कर दें, तो आप Chatgpt के अकाउंट में पहुंच जाएंगे। बेसिकली यहाँ पर कहने का मतलब है कि आपने पहले Chatgpt का अकाउंट इस ईमेल से बना चुके हैं, आपने ऑलरेडी बनाया है, इसलिए यहाँ पर ऐसा लिख कर आ रहा है। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब जरूर कर दें।